शंकर भगवान की शिवरात्री एक अराधना की रात्री होती है हमने पहले भी कठाओं में कहा हर महीने शिवरात्री आती है प्रतेक महीने शिवरात्री पड़ती है और प्रतेक महीने की शिवरात्री पर अगर आप से बन सके आप दुनिया में अगर आपके पास में लोग कहे कि यह बहुत गरीब व्यक्ति है बहुत साधरण व्यक्ति है इसके पास धन नहीं है बेभाव नहीं है सत्ता नहीं है इसके पास खुद का मकान नहीं है इसके पास खुद की दुकान नहीं है दोसरे किया काम करता है इसके पास कुछ भी नहीं है हम उनसे कहेंगे बारों महिने के शिवरात्री आती है पांच जगा पर चड़ाई हुई बेलपत्र आप एक भर्ष्ट बारा शिवरात्री का एक नियम लेलो पांच जगा पर बेलपत्र समर्पित करना सीख जाओ एक बेलपत्र ये शिवरी ये जलाद भारी बहुत द्यान से देखना ये चरण जहां से जल नीचे गिरता है गहाईजी का स्थान कार्टिके जी स्थान यह हक्त कमल मातापरवती जी का हाथ हस्त कमल शिवर Влад भगवान शंकर का इस्थान उपर से जो एक एक बून जल शिवलिंग के उपर गिर रहा है शंकर भगवान की पाँच बेटियां जया विशहरा शामरी बारी दाउतली देव बीच में जो एक मोटी सी लाइन है वो शंकर भगवान की छोटी लड़की क्या नाम है अशोक नहीं है काम दूसरे के मकान में रहा है खुद का मकान भी नहीं खुद का प्लाट भी नहीं खुद की प्रापर्टी भी नहीं बहुत संगर्श की जिंदगी जी रहे हो ठेला धता रहे लवरी चला रहे गाड़ी चला रहे आटो चला रहे अपने लिए करने का प्रयास करना घर में जितने सदसे हैं बारों महीने शिवरात्री आती है एक बेलपत्र अशुक सुन्दरी वाली जगा पर डंडी का मून नीचे की योई दूसरी बेलपत्र माता पारवती जी अहस्त कमल पर एक ड difri जो होती है इस पत्ती के दो भाग शिवलिंग के बीच अब तीसरी बेलपत्र भगवानושंकर के शिवलिंग पर डंडी का भाग आपके विप्रिद दिशा में हो विप्रिद इशा पर चोथी बेल्पत्र भगवान kr decir हें जहां से जल बहक कर जाता है जमीन पर जो जल कर जाता है मिदा उस जमीन के बेलपत्र समर्पित करना एक शिवरात्री से लेकर बारा शिवरात्री जो एक वर्ष तक कर लेता है एक वर्ष अपनी कड़ी महनत के साथ में मेहनत पूरी करना और यह पांच बेलपत्र पांच बेलपत्र हर महीने जो शिवरात्री आती है उस पे समर्पित करना प्रारम कर द दीजिए आपको आपके कर्म का फल मिलेगा साल भर के अंदर आप अपक्छे बनकर बेट सेंगे कि अब कि अब कि अब